आप सब सुनाएं कैसे हैं आप सब आप सोच रहोंगे क्या है मेरी बेबी के लिटा साल में के चलेंज आज आपसे अपने प्यारी सी आप स्किप नहीं कीजीगा स्टार से आपको पता चले आज की वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग है क्या क्रिटिकल स्पेश आई मेरे साथ क्या फेस करना पड़ा मुझे हाट था तो जो बद मदर बनने वाली है यह जो मदर्स हैं वह बहुत बैटर त्रीके से जानती है कि मदर जो रिष्टा है रिलेशन है वो कितना ही अन्मोल है कितना ही खुबसूरत है यह फरस अपॉल इंसा से स्टार्ट चरते हैं फरस्ट अपाकिस्तान में खाती पीती नहीं थी तो ममा ने नोट किया कोई ने कोई गड़बर है तो वह कहती थे कि चाकप कर्माल अपनुसे से खाने रही है क्योंकि यूनों पाकिस्तान वाली कितनी खिदमत करते हैं और वहां पे लहुर का फूड था तो खाती थी लेकिन ही खा पाती थी तो फिर हमने का चलेंज जी यहां से चैक में करवाते है कुछ सिच्वेशन ऐसी है तो वहां जारके ही करवाएंगे तो इसल और ही एकसाइटमेंट होती है और जो खुशी होती है उसको तो हम भी नहीं कर पाते हैं जीट और उसके बाद 9 मांग्स मेरे माशाला कैसे घुज़रे वह मुझे वच्छ पता चला था कूंकि अकेली होती थी हैं मुन काम भी होते थे और परस बेबी था क्या करना है क्या न सबाते हैं मैं काम किया था कि बेवित के हाले से प्राक्सी के हव और से लेबर मेंञते हैं जो पीट होती हैं किस-किस बच्भार में रखे antagon सब्सक्राइब जींट ऐसको किस तरह से सुनाना है क्या करना है कैसे नहीं करना है तो हो सब डिटेश उन्होंने हमें उसक्राफ में बताया था हम एर्री वीक हम मुआ जाते होते थे तो बास अलंदिलास एकसाइटमेंट फर्स बेबी की होती है कि सब कुछ करने को दिल करता है और यह एक होस्पिटर डॉक्टर बहुत भागम भाग होती है लास्ट शेक्स मंत में तो कमसकम के डॉक्टर पार जाना पड़ता है बलर टेस बागम वाकि इतनी थी और तब मैंने अपना वेट भी बहुत बूट आन किया था बहुत ज्यादा मेरा वेट हो रहा था क्योंकि लेट नाय तक खाना यह खाना है वह खाना है मामा कहरी खाओ पी ओ कुछ नहीं चोड़ो ऐसे है तो कभी इदर से कभी इदर से और ज्यादा यहाँ मेरा फर्स बागम निकलना नहीं होता था तो जो कुछ बाते थी वो मुझे नहीं बता थी तो इस तरह से तो फिर यह के हार्मोस बहुत चेंज होते हैं और बहुत ज्यादा मुझे भूख लगती होती थी तो फर्स में तो फिर ऐसा सब कुछ चलता है और उसके तो उस ताइम पर जब हैजमन ने इंशा को होल्ड किया पकड़ा थी तब वो थे मेरे पास तो बहुत खुश हुए थे और बहुत हैपी हुए थे क्यूंकि गर्ल हुई थी इंशा तो उसके लिए बहुत जारे एक्साइटीड थे और यहाँ के रहमत थी अर रहमत जहां प ताइम गुजरा कैसे बड़ी हो रही है और उसके बाद जो स्टेज का लाग हो था 2019 में मुझे फिर मैंने गुबाय कम सीथ किया लुब लीला और फिर हमने मेरे 9 मुझ कैसे गुजरे मुझे पता भी नहीं चला कि मुझे इंच रा इंच अग सब बीजी रही काम किया गचा से तो मुझे पता भी नहीं चला ता तो इसका मैंने क्या करना है उन्य क्या खाना पाद नहीं चला कि मुझे पहले वाले व्यूंशे थे किस तरा करना है कुछ है रॉत रना यूजर युस्ट। वर जल्याय कि अबने तरह नहीं पता कि और इस दफार मैंने पता कर वाया था तो तब से मैं बहुत है थी माशाले एकसाइट में और बी ज्यादा होगी थी तब ही पिर मैंने उसका कुछ नहीं सोचा स्टार्ड कर दिया था उसकी मेने धिन जगरा बाइकन स्टार्ट कर दी थी कि पता है और वन मंत पहले मैंने किया था और ये के साथ में उसकी क्लोजर जगरा सैट करनी शुरू कर दी थी तिंग्यरा अपने आपको तो सब बिजी भी किया था अलम्दुलिल्ला तेरे शपनों का संसा शबरने वाला है सुना है आस मां से चाड़ उथरने वाला है अपनी आंगन में से थारों को सजाए रखना अपनी गोड में पहारों को बीचाए रखना हाइक नधासा महमाल आने वाला है ये तक इस दफ़ा मैंने अपना माइन्ड रीदी किया हुआ था कि मैंने जैसे इंच्टर लिवर में मीन में नॉर्माट दिवरी होई थी तो तो उस यसाब से मैं मैंन को राड रीदी क्या हूँआ थी कि यह होगा यह होगा कुछ बहुत थी माइड में तो थोड़ साय क्रिटिकल था तो इसलिए पिर कहते थे के रेस्ट भी करो और काम भी करो कि हम ज्यादा काम गरा करने लग जाते हैं तो यह है कि लास्टाइम पर फिर जब लास्टाइम पर अचानक जी मुझे जाना पड़ा यह है कि इंश्रा भी मुझे टू डेज के बाद हुई थी टू त्री डेज अबव हो गे थे और वे अगला के दवा वे टू थी फोर डेज अबव हो गे थे उपर हो गे थे तो मैं कहरे थी बस यह टाइम बस किसी का से गुज़र जाए और उसके बाद क्या हुआ कि मैं भुए लेकि मेरे मार मेरे वरी था कि वरी सब कुछ होगा फिर सीज़र रख से रखा वाता लेकिन वैसा कुछ भी नहीं हुआ अर जैसे मैंने सोच आ था जैसे माइंट शैट एफ किया था तो उन्होंने जब कहा और उस ताम पर फील भी हुआ उस ताम पर फील होता है कि कि पेरंस जो होते हैं लास्ट पे डिसीजन कैसे लेते हैं कैसे लेते हैं मेरी वह फिलिंग आई थी जब हैसमा ने मुझे आपके पुछा यह डॉक्टर ने हैसमा से पुछा कि जी सनेचर कर दें क्योंकि अपरेट मीन सीसेक्शन करना पड़ेगा तो प्रॉब्लम है तो ममा क यह कहां कि देर नहीं करनी चाहिए यह क्रिटिकल सब्सक्राइशन है तो इसलिए फिर दिसीजन लेते हुए वागे बहुत हुए थी कि I don't know क्या होगा तुम कुछना है फिर पता नहीं होता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा तो अल्हंदुलिला बस अल्ला पर यकीन था च मचे इसमेड़े जया है जब बेबी था और रो रहा था सब्सक्राइब दो मैंने कि इसमेर की मेरे पास रहा था में बलेरी था मुझे जयां तक यहां एतना अच्छे से यहां इसक बन canada जिका रहा है तो लेकिन जुन्दा ब्लेरी से था था तो उस ताइम पर वो हमारे करीब होता है और जब वह वह ताइम कहते हैं कि वह बेबी होता है उसको कैसे पता होता है कि मैंने मदर को किस करनी है मैंने कैसे ममा को पास जाना या मेरी ममा है या ममा उसको किस करती है प्यार करती है वह चुप हो जाता है MTRI किसए नग्रा difficult five- सब्सक्राइब if you do this मध़ीर होटा हो जाता योट जाता उसका होता है कि मुझे याद है कि मैं मुझे बलेरी बलेरी मैसरा रगा सार और जो दुसरा किया जा-चाला था तो तब भी भो मेरे साथ मिलेट वह था और और ताइम कि कुछ हमने पा लिया है कुछ हमने अचीव कर लिया तब वह टाइम होता है जो मदर्स देख रही है और बहुत बढ़ प्यार किया क्या कि इसको इन्षा के दफाइब डिफरंट था तो इसकी तफार डिफेंट था बहुत बहुत ही व्यारा है इसलिए कहते हैं कि emotional attachment हो जाती है बचों के साथ जो मदर करिष्टा है ना वाकि जब मदस बनती याना मैं खुद जब बने तम मुझे अपनी ममा का एसास वाक फिल वाकि एक मदर है इसलिए कहते हैं इसलिए और सम्रेशनशिप बहुत ही प्यारा निशता है बहुत ज्यादा बहुत ही ज्यादा और जो बनेंगे उनको भी जदूर अच्छा लगेगा यह तो यहां सम्मोमेंट्स के साथ ही है के इंशा भी बहुत एक्साइट होई थी और इसके पापा भी ईनी हम ज्वता है। ला इनाहा इन्दा ला इन्दाना लुछ être कह्य है護 दिन को अम लेके चले हैं अपने संग अपनी नगरिया इनको हम लेके चले हैं अपने संगे और इंशा तो कोई ज्यादा ही थी इसके साथ मुझे यादा है कि मैंने मुझे लगा था एपिडूरिल के जैक्षिन जो बाक में लगता है अचा इंशा की दफा और इस दफा दोनों दफा मुझे लगा था आइक कहते लगवाना तो नही तो इस दफा तो गुरूरी होता हो सुचियोशन को वैसा की पता भी नहीं चाहता है अजिके साथ में अपना से फोटो शूट से शेयर कमा चाहरे हैं कि इंशा कि बपत ऐसा की नहीं हुआ था तो इस दफा पर वेलकम मेरा यह कुछ च्छट प्रटीजिक कुछे सेलिग्रे 11 झाल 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 तो यहां पे थी मेरी मीन हड़ эпी स्टोरी भी इमोशनल स्टोरी भी एंड़ ते कियुर्शी स्टोरी उर मेरी यही द्वाय हैं क्यों मुद्व्भ मेली achievements growth सबके लिए बस बस खुश रहें और बच्चों के साथ अबाद रहें ओके जी अला पीस